सो फ्रेंड, जितने भी दोस्त लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, बहुत लोगों ने आज मुझे व्हाट्सएप किया था और कॉल भी किया था कि सर मैं पुट को होल्ड करके जा रहा हूँ, मतलब उन्होंने पोजीशंस को कैरी किया था पुट वाली। अब देखिए, इस मार्केट में अगर आप कॉल या फिर पुट कोई भी पोजीशंस को कैरी फॉरवर्ड करके जाते हैं तो वो पोजीशंस कहीं ना कहीं रिस्की हो सकती हैं, स्पेशली अगर आपका स्ट्रॉन्ग रिस्क मैनेजमेंट नहीं है और आपने बड़ी क्वांटिटी में ट्रेड ले लिया है तो। अब जैसा कि मैं बताया, बहुत लोग मुझे कल क्या बोलते हैं व्हाट्सएप किए थे कि सर मैंने पुट को होल्ड किया है बिकॉज उनको क्या लगता है कि पिछले तीन से चार दिन से मार्केट चढ़ रहा है, अब क्या होगा अगले दिन में भी प्रॉफिट बुकिंग हो और मार्केट शायद गैप डाउन ओपन हो। अब जितने लोगों ने मॉर्निंग में अगर अपना पोजीशंस को कट नहीं किया होगा, बिकॉज मैंने भी एक पोजीशंस पुट वाली क्या बोलते हैं कैरी की थी, तो उनका आज बहुत बड़ा लॉस हुआ होगा अगर वो नहीं कटे होंगे तो। सो, कहने का मतलब क्या है, हम लोग सभी चीज़ें डिस्कस करेंगे, साथ में निफ्टी एंड बैंक निफ्टी का भी एनालिसिस करने वाले हैं, कितना मैंने प्रॉफिट किया वो भी मैं आपको आज दिखा दूंगा। बट समझना ये है कि अभी का मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है, तो कोशिश आपने क्या करनी है, कोशिश आपने ये करनी है कि क्वांटिटी कम करके Trading कीजिए। स्पेशली अगर आप पोजीशंस कैरी करते हैं तो डेफिनेटली आप पहले से ही रिस्क डिफाइन करके चलिए, प्रॉफिट लॉक कर लीजिए, जिससे कि आपके बड़े लॉस नहीं होंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो आप पुट की पोजीशन देख रहे हैं ना मेरी जुलाई थर्टी सिक्स थाउजेंड पुट की, ये मैं कल पुट लेके गया था, बट जैसा मैंने बोला पता होना चाहिए आपका लॉस कितना होगा, रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रांग होगा, लिमिटेड क्वांटिटी में करोगे तो फ़ायदा है। अगर मैं रिफ्रेश करूँ तो एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। उसके बाद मैंने एक मॉर्निंग में ट्रेड लिया था बैंक निफ्टी में और वो स्ट्रैटेजी मैंने यूट्यूब पे डाल रखी है, तो डेफिनेटली आप स्ट्रैटेजी से अगर ट्रेड लिए होंगे तो प्रॉफिट हुआ होगा। उसके अलावा एक्सपायरी ठीक ही गई है। अब चलिए हम लोग बात करते हैं मार्केट की कि ओवरऑल मार्केट हम लोगों ने जहाँ डिसाइड किया था उसके अकॉर्डिंग कहाँ तक मूवमेंट किया है। सबसे पहले गाइस, जितने लोगों ने भी Telegram को ज्वाइन नहीं किया है तो डेफिनेटली आप Telegram को ज्वाइन कर लीजिएगा। आज मैंने फ्रेंड्स बैंक निफ्टी की एक पुट दी थी, उसमें बहुत अच्छी मूवमेंट देखने को मिली है। सो Telegram अगर आप ज्वाइन करेंगे एकदम फ्री है, तो आपको बहुत बढ़िया सपोर्ट मिलेगा लाइव मार्केट में मेरे द्वारा। अब चलिए हम लोग बात करते हैं कि निफ्टी में हम लोग की क्या बात हुई थी। तो देखिए, निफ्टी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि मैंने बोला था कि ये जो हाई है, आज का जो हाई था अराउंड सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का लेवल, अगर आप ध्यान से देखोगे तो सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड लेवल पे बहुत बढ़िया कॉल राइटर्स खड़े हुए हैं, मतलब कहीं ना कहीं सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का लेवल एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करने वाला था आज के लिए। अब अगर आप देखोगे तो ये देखिए एग्जैक्ट यहीं से सिक्सटीन थाउजेंड फाइव नाइन्टी के करीब से फिर डाउन साइड की बढ़िया रैली देखने को मिली। अब देखिए एक बढ़िया स्ट्रैटेजी क्या होती है, पिछले दिन का हाई भी यहाँ पे है, एक अच्छी खासी डाउन साइड से रैली अप साइड आ रही है, यहाँ पे आपको कॉल वाई बिल्डअप भी बढ़िया दिखता है, तो यहाँ पे आप पुट बाइंग करते या फिर फ्यूचर शॉर्ट सेल करते, छोटा सा स्विंग है स्टॉप लॉस लगाते, देखिए कितना बढ़िया आपको सपोर्ट तक टारगेट मिला है, है ना। तो मार्केट क्या किया, मार्केट हम लोग को एक छोटा सा गैप अप ओपनिंग दिखाया, फिर उसके बाद इनसाइड कैंडल बनी तीन, जो बैंक निफ्टी की स्ट्रेटजी है आप वो यहाँ पे भी अप्लाई कर सकते हो, मैंने वीडियो डाल रखी है। जैसे ही क्रॉस किया एक बड़ी अपसाइड की रैली देखने को मिली। उसके बाद मार्केट ने क्या किया, पूरे दिन एक रेंज में मूवमेंट किया है। इसकी बढ़िया स्ट्रेटजी क्या होती है, हर सपोर्ट के डिप पे आप बाइंग करो। तो आप चाहते तो यहाँ बाइंग करते हैं या फिर आप सेकंड टाइम यहाँ बाइंग करते हैं, है ना, चांसेस ये होती हैं। और रिवर्सल पे भी आप प्ले कर सकते हो अगर आप एक्सपीरियंस है तो, है ना। अब अगर आप देखेंगे ना तो लास्ट में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हुई है कि इस 16,600 का लेवल ब्रेकआउट हो गया है। अब देखिए अगर इस ब्रेकआउट को सस्टेन कर गया तो हमारे लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है, अपसाइड में और बढ़िया मूवमेंट निकल के आएगी। सो देखिए फ्रेंड्स, कल की अगर हम लोग बात करेंगे तो 16,630 के लेवल को अगर क्रॉस करता है, अगर मैं यहाँ पे मार्क करूँ 16,630 मान के चलिए आज का हाई का लेवल, अगर इसको क्रॉस करेगा तो आपको दो टारगेट अपसाइड में देखने हैं। पहला टारगेट हम लोग का रहेगा 16,680 के करीब और सेकंड टारगेट आपका निकल के आता है लगभग 16,720 के करीब। स्टॉप लॉस आप क्या रखोगे, आपका स्टॉप लॉस होने वाला है इसी कैंडल का स्विंग लो, ये जो कैंडल्स है ना 16,600 से थोड़ा सा नीचे 595 के पास आप स्टॉप लॉस रख सकते हो। और देखिए कभी एक चीज़ आपको समझना पड़ेगा, अगर मार्केट बहुत ज़्यादा gap up and gap down होगा तो आपको अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करनी पड़ेगी, ये आपको समझना पड़ेगा। तो अगर मार्केट गैप अप या गैप डाउन होगा तो डेफिनेटली आपको Telegram Channel से अच्छा खासा सपोर्ट मिल जाएगा, तो वहाँ से आप ज्वाइन करके सपोर्ट ले सकते हैं। सेकेंड चीज़ क्या होती है फ्रेंड्स कि अगर मार्केट आपका गैप डाउन होता है या फिर ह्यूज सेल ऑफ करके यहाँ पे इस सपोर्ट के एरिया के पास आता है at the level of 16,500 520 के पास, अगर यहाँ पे हमें हैमर देखने को मिलती है या फिर कोई बुलिश एंगल्फिंग कैंडल देखने को मिलती है तो हम लोग दो टारगेट्स रखेंगे, केवल बाइंग ही कर सकते हो आप कल, नो सेलिंग की हम लोग बात करेंगे। पहला टारगेट आपका रहेगा 16,560 के करीब और सेकंड टारगेट आप रखने वाले हैं 16,600 के करीब, जो कि लगभग सबसे बढ़िया रेजिस्टेंस का काम करने वाला लेवल। ब्रेकआउट हुआ है बट सस्टेन तो करे पहले, है ना। स्टॉप लॉस आप क्या रखेंगे, स्टॉप लॉस आप रख देंगे 16,500 का एक स्विंग लो। और अगर गाइज हम लोग निफ्टी के हिट मैप की बात करेंगे तो देखिए मैक्सिमम स्टॉक्स पॉजिटिव हैं, रिलायंस थोड़ा सा निगेटिव था but overall maximum stocks positive हैं, तो इसकी मूवमेंट को कहीं ना कहीं नलीफाई कर दिया ओवरऑल इन स्टॉक्स ने और एक बढ़िया अपसाइड की रैली देखने को मिली है। सो फ्रेंड्स, बैंक निफ्टी का एनालिसिस करने से पहले आ, अगर आपके पास demat account में आइडियल फंड है, मतलब क्या है जिसका आप यूज़ नहीं करते हैं, और अगर आप उस पर इंटरेस्ट कमाना चाहते हैं, बिकॉज अगर आप Trading नहीं भी करते हैं तो वो भी एक बैंक से सेविंग के इंटरेस्ट कमाने इतना बराबर होता है। सो डीमैट तो आपको देगा नहीं, तो आप क्या कर सकते हैं, NiyoX में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहाँ पे आपको अपटू 7% का रिटर्न मिलेगा सेविंग बैंक पे। तो डेफिनेटली आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। वहाँ पे कूपन कोड होगा मेरे नेम के थ्रू Trading techstreet का, उसको अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको और भी बहुत सारे ऑफर्स मिलने वाले हैं।
अब देखिए गाइस, निफ्टी बैंक में तो जो मैंने स्ट्रैटेजी डाल रखी है, एक गैप अप हुआ, तीन कैंडल अंदर रही, उसके बाद जैसे ही ब्रेकआउट हुआ एक बढ़िया अपसाइड की रैली हमें देखने को मिली। अब इसी स्ट्रैटेजी पे मैंने थोड़ा सा पहले ही ले लिया था क्योंकि यहाँ पे भी एक सपोर्ट था और ओवरऑल मार्केट अपसाइड है और कहीं ना कहीं सनचेन एंड बैंक से भी सपोर्ट मिल रहा था और इसी में मैंने बहुत अच्छा पैसा बनाया। अब अगर आप बात करेंगे कि हम लोगों ने जो डिस्कस किया था, डिस्कस क्या किया था कि 36,200 का लेवल, मैं आपको Telegram पे लेके चलता हूँ, 36,200 के लेवल को क्रॉस करेगा तो हमें अपसाइड की बढ़िया रैली देखने को मिलेगी। और देखिए जैसे ही 36,200 के लेवल को क्रॉस किया, निफ्टी बैंक ने हाई बनाया लगभग 36,330 के करीब। अब बात समझिए, अगर आपको 100 से 150 पॉइंट की मूवमेंट मिलती है एक्सपायरी के दिन और अगर आपने एट द मनी का क्या बोलते हैं कॉल या कॉल ही लिया होगा तो आपकी ऑप्शंस वैसे ही ऑप्शंस की वैल्यू क्या बोलते हैं 60-70% बढ़ जाएगी। तो डेफिनेटली बहुत लोगों ने अच्छा पैसा आज बनाया होगा। उसके बाद किया थोड़ा सा रेंज में रुका रहा, फिर एक डाउन साइड की रैली, फिर ओवरऑल साइडवेज मूवमेंट हुई है। सो निफ्टी ने लास्ट में एक बढ़िया ब्रेकआउट दिखाया, बट बैंक निफ्टी कहीं ना कहीं साइडवेज मूवमेंट किया है। और अगर हम लोग बात करेंगे बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन की, तो अगर आप देखेंगे तो 36,200 का लेवल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आप देखेंगे तो 36,200 के एग्जैक्ट पास क्लोजिंग देखने को मिलती है। सो अगर आप देखेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा सेफ खेलेंगे। सेफ क्या खेलेंगे, जब तक 36,330 के लेवल को क्रॉस नहीं करेगा हम लोग बाइंग नहीं करने वाले हैं। ये रेंज कहीं ना कहीं आपकी नो Trading जोन होने वाली है। इस रेक्टेंगल रेंज को आप मान के चलो नो Trading जोन, जितने ज़्यादा Trading करोगे लॉसेज होने की चांस बढ़ जाएगी। सो, अगर आपका बैंक निफ्टी 36,350 के लेवल को क्रॉस करता है, 10 पॉइंट का हम लोग बफर रखेंगे। तो गाइज हम लोग के दो टारगेट निकल के आते हैं। पहला टारगेट आपका रहेगा 36,440 के करीब और सेकंड टारगेट हम लोग का निकल के आता है 36,500 के करीब। स्टॉप लॉस आप क्या रखेंगे, स्टॉप लॉस आप रखेंगे इसी रेंज का swing low, around the area of this swing low मैं आपको बता देता हूँ 36,270 का आप स्टॉप लॉस मान के चलने वाले हैं। सेकेंड सिचुएशन क्या होती है कि बैंक निफ्टी आपका मे भी थोड़ा सा डाउन साइड का करेक्शन दिखाए तो हम लोग सपोर्ट का वेट करेंगे। जैसा कि मैं आपसे हमेशा बोलता हूं कि अभी बाई ऑन डिप की स्ट्रेटजी ही आप अप्लाई कर सकते हो या फिर ब्रेकआउट की। तो अगर आप देखेंगे तो मार्केट अगर बैंक निफ्टी आपका यहाँ पे इस लेवल को टच करता है at the level of thirty six thousand, thirty six thousand को मैं मार्क कर देता हूँ, ये रहा हम लोग का 36,000 का लेवल। अगर यहाँ पे आपको बैंक निफ्टी मिलता है, साइकोलॉजिकल लेवल है, सपोर्ट का काम करेगा, सो हम लोग बाइंग करेंगे, कॉल बाइंग कर सकते हैं या फिर आप फ्यूचर बाइंग कर सकते हैं या फिर आप पुट राइट कर सकते हो। पहला टारगेट हम लोग का क्या रहने वाला है, फर्स्ट टारगेट आपका सिंपल रहेगा 36,150 का, सेकंड टारगेट आपका रहेगा 36,250 का। स्टॉप लॉस आप क्या रखेंगे, स्टॉप लॉस आप रखेंगे 35,890 का एक स्विंग लो। और फ्रेंड्स अगर आप हमारे प्रीमियम गोल्ड ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो आप हमें व्हाट्सएप करके उस गोल्ड ग्रुप में जुड़ सकते हैं, जहाँ पे मैं आपको और एक्स्ट्रा Trading ideas, charts, pattern and levels provide करता हूँ, जिससे कि आपको सीखने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। हम लोग यहाँ पे कंसिस्टेंट बेसिस पे लर्निंग के मटेरियल्स भी प्रोवाइड करते हैं, तो वो सभी चीज़ें आप हमें प्रीमियम गोल्ड ग्रुप में ज्वाइन करके ले सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। अगर आपका कोई भी कमेंट है मुझे आप कमेंट करके बता सकते हैं। जैसे आप बताइए कि आज आपकी एक्सपायरी कैसी रही, तो मैं आपको रिप्लाई करूँगा अगर आपका कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम होगा तो। साथ में अकाउंट ओपन कराना NiyoX में मत भूलिएगा। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much guys for watching this video and bye bye.